हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम anandi's rainbow चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। पहले करते हैं हम न्यू वर्ड्स को। हमारा पहला न्यू वर्ड है ब्राइट। ब्राइट का मतलब होता है चमकदार। फेवरेट, फेवरेट का मतलब होता है पसंदीदा। इंडिगो, बच्चों जो कलर थोड़ा थोड़ा डार्क ब्लू जैसा होता है उसको हम इंडिगो बोलते हैं। इनसाइड, इनसाइड का मतलब होता है अंदर। आउटसाइड, आउटसाइड का मतलब होता है बाहर। रेनबो, रेनबो बोलते हैं इंद्रधनुष को। वॉयलेट, बच्चों जो कलर थोड़ा थोड़ा पर्पल जैसा होता है ना उसको हम वॉयलेट बोलते हैं। अब हम करेंगे let's read. A rainbow has seven colours. एक रेनबो के अंदर सेवन कलर्स होते हैं, मतलब इंद्रधनुष के अंदर सात रंग होते हैं। अब हम करेंगे reading is fun. Question number one, what did Anandi see outside her window? Window बोलते हैं खिड़की को। क्वेश्चन का मतलब है कि आनंदी ने अपनी खिड़की से बाहर क्या चीज़ देखी। आप इसका आंसर लिखेंगे, Anandi saw a huge bright rainbow across a clear blue sky. Huge का मतलब होता है बड़ा, ब्राइट का मतलब होता है चमकदार, अक्रॉस का मतलब होता है चारों तरफ, क्लियर का मतलब होता है साफ। आनंदी ने नीले साफ आसमान के अंदर चारों तरफ एक बड़ा सा और चमकदार सा रेनबो देखा था। Question number two, was she happy to see the rainbow? क्या वो खुश हुई थी रेनबो को देखकर? इसका आंसर होगा yes, she was quite happy to see the rainbow. हाँ, वो बहुत खुश थी जब उसने रेनबो को देखा था। Question number three, what are the colours of the rainbow? Rainbow के क्या-क्या कलर्स थे, मतलब रेनबो के अंदर कौन-कौन से कलर्स थे? आप इसका आंसर लिखेंगे, the colours of the rainbow are violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. बच्चों रेनबो के अंदर violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड कलर होता है। वॉयलेट कलर वो होता है जो थोड़ा-थोड़ा पर्पल जैसा दिखाई देता है। इंडिगो थोड़ा-थोड़ा डार्क ब्लू जैसा। ब्लू तो आप जानते ही हैं, ब्लू बोलते हैं नीले रंग को। ग्रीन, ग्रीन बोलते हैं हरे रंग को। येलो, येलो बोलते हैं पीले रंग को। ऑरेंज, ऑरेंज बोलते हैं नारंगी रंग को। और रेड बोलते हैं लाल रंग को।
अब हम करेंगे let's talk. Question number one, have you ever seen a rainbow? क्या आपने कभी रेनबो को देखा है? इसका आंसर आप लिखेंगे yes I have seen a rainbow. हाँ, मैंने रेनबो को देखा है। बच्चों, अगर आपने रेनबो को नहीं देखा हो तो आप यस की जगह नो लिख देंगे और फिर लिखेंगे I have not seen a rainbow. तो पूरा आंसर हो जाएगा no I have not seen a rainbow. Question number two, when do you see a rainbow in the sky? आप रेनबो को आसमान के अंदर कब देख सकते हैं या फिर कब देखते हैं? इसका आंसर होगा we can see a rainbow in the sky after rain. हम रेनबो को आसमान के अंदर बारिश के बाद देख सकते हैं। अब हम करेंगे let's share. Go outside and look at the clouds. बच्चों, आपको पहले बाहर जाना है और फिर आसमान के अंदर जो बादल हैं उनको देखना है। फिर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, what shapes do you see in the clouds? आप आसमान के अंदर बादलों की कैसी कैसी शेप्स को देख रहे हैं, आपको वो बताना है। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, some of clouds are rounds, some are oval and square in shape. कुछ बादल गोल गोल हैं मतलब राउंड हैं, कुछ ओवल हैं। बच्चों, एग की जो शेप होती है ना, मतलब अंडे की जो शेप होती है, उस शेप को हम ओवल शेप बोलते हैं। बादलों की शेप राउंड है, ओवल है और स्क्वायर है। Come inside and draw what you saw. बच्चों, अब इस क्वेश्चन के अंदर आपको ड्राइंग बनानी है कि आपने आसमान के अंदर क्या-क्या देखा या फिर किस-किस तरह के बादल देखे। तो आप बादलों की ड्राइंग बना सकते हैं, राउंड शेप की, ओवल शेप की और स्क्वायर शेप की।
और आप आसमान की भी ड्राइंग बना सकते हैं कि आपने आसमान के अंदर क्या क्या देखा, जैसे चिड़ियाएँ और एरोप्लेन वगैरह। अब लास्ट है, now describe your drawing to your friends in your own language and then in English. बच्चों, आपने जो भी ड्राइंग बनाई हो आपको अपने फ्रेंड्स को वो ड्राइंग दिखानी है और अपने फ्रेंड्स को अपनी ड्राइंग के बारे में बताना है। तो आप इस क्वेश्चन को अपने फ्रेंड्स के साथ कर लीजिएगा। अब हम आगे चलते हैं। अब हम करेंगे से अलाउड। नीचे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं जिनको आपको मेरे साथ तेज़ तेज़ पढ़ना है। तो चलिए इन वर्ड्स को मेरे साथ तेज़ तेज़ पढ़िए। Face, field, find, fly, food. बच्चों, ये सारे वर्ड्स एफ लेटर से शुरू हो रहे हैं। फेस का मतलब होता है चेहरा, फील्ड, फील्ड का मतलब होता है ज़मीन, फाइंड, फाइंड का मतलब होता है ढूंढना या फिर पाना, फ्लाई, फ्लाई का मतलब होता है उड़ना, फूड, फूड कहते हैं खाने को। Back, ball, bat, big, bout, ये सारे वर्ड्स बी लेटर से शुरू हो रहे हैं। बैक का मतलब होता है पीछे, बॉल बोलते हैं गेंद को, बैट बोलते हैं बल्ले को और चमगादड़ को। बिग, बिग का मतलब होता है बड़ा। बाउट, बच्चों बाउट का मतलब होता है ख़रीदा था। Lamp, leg, let, little, log, ये सारे वर्ड्स एल लेटर से शुरू हो रहे हैं। बच्चों, लैम्प आप बोल सकते हैं चिराग को या फिर दिए को। आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक लैम्प भी आते हैं जो लाइट से जलते हैं। लेग, लेग बोलते हैं पैर को। लेट, लेट का मतलब होता है मान लेना। लिटिल, लिटिल का मतलब होता है छोटा। लॉग, लॉग बोलते हैं बड़े से लकड़ी के टुकड़े को। Hat, have, her, house, hut, ये सारे वर्ड्स एच लेटर से शुरू हो रहे हैं। हैट, हैट बोलते हैं टोपी को। हेव, हेव का मतलब होता है पास में रखना। हर, हर यूज़ होता है लड़कियों के लिए। हाउस, हाउस बोलते हैं घर को। हट, हट बोलते हैं झोपड़ी को।
अब हम करेंगे let's do look at the picture below, circle the names of things that you can see in the picture. बच्चों, यहाँ पे एक ड्राइंग बनी हुई है और उसके बाहर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। आपको इस क्वेश्चन के अंदर ये करना है कि ये जो वर्ड्स लिखे हुए हैं, मतलब ये चीज़ें लिखी हुई हैं, आप ड्राइंग के अंदर इन चीज़ों को देख सकते हैं। अगर देख सकते हैं तो आपको उन वर्ड्स के ऊपर सर्कल बनाना है। आप अम्ब्रेला के ऊपर सर्कल बनाएंगे। देखिए बच्चों, ये रही अम्ब्रेला। पडल, पडल के ऊपर भी आप सर्कल बनाएंगे। ये रहा पडल। बच्चों, जो सड़क के ऊपर गड्ढे होते हैं और गड्ढों के अंदर जब पानी भर जाता है तो उसको हम पडल बोलते हैं। रेन ड्रॉप्स के ऊपर आप सर्कल बनाएंगे और ये रही रेन ड्रॉप्स। हाउस, हाउस के ऊपर आप सर्कल बनाएंगे। ये रहा हाउस। कैट, कैट के ऊपर भी आप सर्कल बनाएंगे क्योंकि ये रही आपकी कैट। बोट के ऊपर भी आप सर्कल बनाएंगे। मड, मड के ऊपर भी आप सर्कल बनाएंगे। बच्चों, मड बोलते हैं मिट्टी को। सन, सन के ऊपर भी आप सर्कल बनाएंगे। बच्चों, इस ड्राइंग के अंदर रोजेस नहीं है, इसलिए आप रोजेस के ऊपर सर्कल नहीं बनाएंगे। पॉट पर भी आप नहीं बनाएंगे और मैट के ऊपर भी आप नहीं बनाएंगे। पॉट बोलते हैं मटके को और मैट बोलते हैं दरी को। Join the dots from A to Z and see what you can create. बच्चों, नीचे एक बटरफ्लाई की ड्राइंग दी हुई है जिसको आपको ए से लेके जेड तक ट्रेस करना है। तो आप सब इस ड्राइंग को ट्रेस कर लीजिएगा अपनी बुक के अंदर। जब आप इसको ट्रेस कर लेंगे तब आप ये देखेंगे कि ये ड्राइंग जो है, मतलब ये जो पिक्चर है, ये एक बटरफ्लाई की पिक्चर है, मतलब एक तितली की पिक्चर।
In the given space trace the rainbow and colour it. बच्चों, इस क्वेश्चन के अंदर आपको पहले रेनबो को ट्रेस करना है और फिर रेनबो के अंदर आपको कलर्स भरने हैं। रेनबो के अंदर सबसे नीचे आप कलर भरेंगे वॉयलेट, फिर आप भरेंगे इंडिगो, इंडिगो से ऊपर आप भरेंगे ब्लू, ब्लू से ऊपर आप भरेंगे ग्रीन, ग्रीन से ऊपर आप भरेंगे येलो, येलो से ऊपर आप भरेंगे ऑरेंज और ऑरेंज से ऊपर आप भरेंगे रेड। बच्चों, रेड आप सबसे ऊपर भरेंगे। रेनबो के अंदर यही सेवन कलर्स होते हैं। Say aloud the names of the colours on the rainbow. इस क्वेश्चन के अंदर आपको सिर्फ ये जो रेनबो के अंदर कलर्स होते हैं ना, इनके नाम लेने हैं। तो चलिए मैं कलर्स के नेम ले रही हूँ, आप मेरे साथ इनको लीजिए। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। अब हम करेंगे लेट्स राइट। बच्चों, नीचे फोर लेटर्स दिए हुए हैं जिनको आपको ट्रेस करके लिखना है। लेटर्स हैं एस टी यू वी। तो आप सब इन लेटर्स को अपनी बुक्स के अंदर ट्रेस करके लिख लीजिएगा। Let's make a riddle. Riddle बोलते हैं पहेली को। यहाँ पर आपको एक पहेली बनानी है। ये जो सेंटेंसेस दिए गए हैं ना, इनके अंदर जो ब्लैंक्स हैं उसके अंदर एम और हैव को फिल कर कर। बच्चों, जब हम खुद की बात कर रहे होते हैं या फिर ये बता रहे होते हैं कि हम कैसे हैं, उन सेंटेंसेस के अंदर हम एम यूज़ करते हैं। और जब हमें ये बताना हो कि हमारे पास क्या चीज़ है, तब हम हैव का यूज़ करते हैं। I dash white in colour, यहाँ पर आप फिल करेंगे एम। पूरा सेंटेंस होगा I am white in colour, मैं वाइट कलर का हूँ, मतलब सफ़ेद रंग का हूँ। आई डैश टू आइज़, यहाँ पर आप फिल करेंगे have. I have two eyes, मेरी दो आँखें हैं, मतलब मेरे पास दो आँखें हैं। I dash four legs and a short tail, tail बोलते हैं पूंछ को। I have four legs and a short tail, मेरे पास चार पैर हैं और एक छोटी सी पूंछ है। I dash wool on me, wool बोलते हैं ऊन को। I have wool on me, मेरे ऊपर ऊन है। What dash आई, यहाँ पर आप लिखेंगे एम। What am आई, मैं कौन हूँ। बच्चों बताइए ये किसकी ड्राइंग बनी हुई है? वो कौन होता है जो वाइट कलर का होता है, जिसके पास दो आँखें होती हैं, चार पैर होते हैं और छोटी सी पूंछ होती है और जिसकी पूरी बॉडी के ऊपर ऊन होती है। वो कौन सा एनिमल है बच्चों? वो एनिमल है शीप। इसलिए आप आंसर में लिखेंगे I am a sheep, मैं एक भेड़ हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल Little Champs को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। बच्चों अगर आपको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन चाहिए होगा तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उस लिंक को क्लिक करके इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं।